नमस्कार दोस्तों, अगर आप सभी भी UP CHO का फॉर्म भरने की सोच रहे हैं और UP CHO का फॉर्म भरने के लिए आपको यूपी नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ के बारे में आप सोच रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होने वाला, आपके पाँच हज़ार भी बचा सकता है। अगर आप ये गलती करते हो तो आपके पाँच हज़ार भी चले जाते हैं। जैसा कि आपको पता है, यूपी की एनएचएम की तरफ से CHO का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ चुका है, जो आप सभी को हालांकि पता होगा, इसे ये देख सकते हो कल ही उनतीस तारीख से इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे, नोटिफिकेशन आ चुका है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि इस फॉर्म में आपको क्या करना होगा, यूपी नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, यूपी नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो एक मिनट, तो उसके लिए ये वीडियो रहने वाला है। इसमें आप देखो, अगर आप यू किसी भी स्टेट से हो और आप यूपी में फॉर्म भरना चाहोगे, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन करवाने की जो सबसे बड़ी शर्त है, जो आपका कॉलेज अगर फुलफिल नहीं करता है तो आप अपने पाँच हज़ार रुपये मत बिगाड़ना। तो एक छोटा, इस छोटे से वीडियो में बताऊंगा, डॉक्यूमेंट्स वगैरह के बारे में अलग वीडियो बना चुका हूं, देख लेना आप, आ जाएगा जल्दी। यहाँ पर देखो आप, ये चीज़, ये पॉइंट पढ़ो आप, ठीक है। ये पॉइंट अगर आप पढ़ते हो कि रजिस्ट्रेशन, एक मिनट नहीं हो रहा है, चलो, registration certificate of other state pass out candidate will be issued only if the training centre and training period is found within the suitable, within जिस time suitable institute list of the Indian Nursing Council at that time, यानी कि उस टाइम पर, जिस टाइम पर आपने कोर्स किया था तब आपका कॉलेज आईएनसी से सर्टिफाइड था या नहीं था, आईएनसी से, आईएनसी में सूटेबल, सूटेबल इंस्टीट्यूट था या नहीं था। अगर आईएनसी की लिस्ट में नाम नहीं था तो आप अपना रजिस्ट्रेशन चेंज नहीं करवा पाओगे। अगर आप करवा भी लेते हो और आपको करवा तो लोगे, अभी आप रिसिप्ट लगा दोगे जैसे तैसे करके, लेकिन आपका चेंज नहीं होगा, बाद में दिक्कत आएगी, तीन महीने बाद आपको रिजाइन देना पड़ेगा जॉब के बाद भी। क्यों? क्योंकि ये इन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है कि हम तभी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जारी करेंगे जब तुम, जब तुम क्या करोगे, जब तुम आईएनसी से सर्टिफाइड कॉलेज से पढ़े होंगे तभी हम हमारे स्टेट में आपको जगह देंगे, नहीं तो नहीं देने वाला। तो इस बात का स्पेशली आप ध्यान रखें। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के पास शेयर करना जो आईएनसी सर्टिफाइड कॉलेजों में एडमिशन ले चुके हैं और एडमिशन लेने की सोच रहे हैं विदाउट आईएनसी वाले कॉलेजों में, तो उनके पास ज़रूर इस वीडियो को शेयर करना, बहुत काम की चीज़ है। बाकी आपकी मर्जी, सब अपना अपना देख लेना भाई, मैंने इन्फॉर्मेशन देनी थी दे दी आपको। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।